Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे current affairs की वीकली रिवीजन की। कवर करेंगे 4 से 9 अप्रैल 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 45 एमसीक्यूज की। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन था, कर्नाटक ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 के शुभंकर का अनावरण किया। यह डैश नाम का एक हाथी है। करेक्ट आंसर था इसका option number A, Veera. Next देखो, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की 7वीं वर्षगांठ कब मनाई गई? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर बी, 8 अप्रैल 2022। नेक्स्ट देखो, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना शुरू की है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Madhya Pradesh. Next देखो, नए विदेश सचिव बनने के लिए किसे चुना गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर था इसका option number D, Vinay Mohan Kwatra. Next देखो, केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री ने पर्यावरण जागरूकता फैलाने के लिए किस शुभंकर को जारी किया है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर डी, प्रकृति। नेक्स्ट देखो, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई के महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? करेक्ट आंसर था इसका option number B, doctor S Raju. Next देखो, प्रतिष्ठित चमेली देवी जैन पुरस्कार उत्कृष्ट महिला मीडियाकर्मी 2021 किसने जीता है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर था इसका option number A, Arefa Johri. Next देखो, यूएन गैर राज्य संस्थाओं की शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं पर एक उच्च स्तरीय विशेषज्ञ समूह के सदस्य के रूप में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Arunabha Ghosh. Next देखो, स्टैंड अप इंडिया योजना ने 5 अप्रैल 2022 को डैश वर्ष पूरे किए। करेक्ट आंसर था इसका option number B, 6। Next देखो, किस भारतीय ने अपनी एल्बम डिवाइन टाइड्स के लिए ग्रैमी अवार्ड जीता है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Ricky Kej. Next देखो, नवीनतम हुरून रिपोर्ट के अनुसार 2022 में विश्व की सबसे अमीर स्वयं निर्मित महिलाओं में किस भारतीय महिला को चित्रित किया गया है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, यानी राधा वेम्बू, फाल्गुनी नायर और किरण मजूमदार शाह। नेक्स्ट देखो, वर्ष 2021 के लिए प्रतिष्ठित संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर था इसका option number C, Satyapal Malik.
नेक्स्ट देखो, आर्थिक संकट के विरोध के बीच किस देश ने सार्वजनिक आपातकाल की घोषणा की है? करेक्ट आंसर था इसका option number A, Sri Lanka. Next देखो, साजिबू नोंगमा पनबा किस भारतीय राज्य का पारंपरिक त्योहार है? करेक्ट आंसर था इसका option number A, Manipur. Next देखो, किस शहर ने global collaboration advanced vaccinology training meeting की मेजबानी की? करेक्ट आंसर था इसका option number B, Geneva. Next देखो, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने औपचारिक रूप से तेरह नए जिलों का शुभारंभ किया है? करेक्ट आंसर था इसका option number A, Andhra Pradesh. Next देखो, मियामी ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर था इसका option number B, Iga Swiatek. Next देखो, भारत के मुख्य न्यायाधीश ने इलेक्ट्रॉनिक मोड के माध्यम से न्यायालय के आदेशों को तेजी से सुरक्षित रूप से प्रसारित करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर लॉन्च किया? करेक्ट आंसर था इसका option number B, faster. Next है, इन स्पेस के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Praful Kumar Jain. In space की फुल फॉर्म थी Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. Next question देखो, गुड़ी पड़वा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी, यानी गोवा और महाराष्ट्र। नेक्स्ट देखो, कश्मीर के पुलवामा जिले में किस नदी में भगवान विष्णु की तीन सिर वाली प्राचीन मूर्ति मिली है? करेक्ट आंसर था इसका option number C, Jhelum. Next है, ऑपरेशन उपलब्ध निम्नलिखित में से किस निकाय से संबंधित है, यानी कौन से यूनिट से रिलेटेड है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर डी, रेलवे सुरक्षा बल। नेक्स्ट देखो, आईपीएल इतिहास में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? करेक्ट आंसर था इसका option number B, Dwayne Bravo. Next है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने प्रसारकों यानी ब्रॉडकास्टर्स के लिए आवेदन और प्रसंस्करण की सुविधा के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर डी, ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल। नेक्स्ट देखो, किस राज्य ने राज्य जैव विविधता रणनीति और कार्य योजना विकसित करने के लिए डब्ल्यूडब्ल्यूएफ इंडिया के साथ समझौता किया है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Arunachal Pradesh. Next देखो, हिम प्रहरी योजना का उद्देश्य किस राज्य से लोगों के प्रवास को रोकना है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Uttarakhand. Next देखो, संस्कृति मंत्रालय ने तीर्थ स्थलों पर ऑनलाइन दर्शन देने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर था इसका option number C, temple 360। Next देखो, प्रशासन और प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू परिषद की स्थायी समिति के उपाध्यक्ष के रूप में किस भारतीय को चुना गया है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Aparajita Sharma.
नेक्स्ट देखो, पहली महिला पाकिस्तानी ग्रैमी विजेता कौन बनी है? करेक्ट आंसर था इसका option number C Arooj Aftab. Next देखो, पशुपालन और डेयरी विभाग ने किस राज्य में वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है? करेक्ट आंसर था इसका option number C Uttarakhand. Next देखो, centre for monitoring Indian economy द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार मार्च 2022 में किस राज्य में सबसे कम बेरोजगारी दर है? करेक्ट आंसर था इसका option number D Chhattisgarh. Next देखो, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर था इसका option number B football. Next देखो, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 के इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी डोमेन के तहत किस भारतीय संस्थान को शीर्ष 100 में सूचीबद्ध किया गया है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर डी दोनों बी और सी, यानी आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली। नेक्स्ट देखो, संयुक्त विशेष बल अभ्यास खंजर किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर सी भारत और किर्गिस्तान। नेक्स्ट देखो, किस भारतीय ने अपनी लघु कहानी गांव बुरो के लिए प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार जीता है? करेक्ट आंसर था इसका option number C Amar Mitra. Next देखो, सेमीकंडक्टर मिशन का मार्गदर्शन करने के लिए नवगठित सलाहकार समिति का प्रमुख कौन बना है? करेक्ट आंसर था इसका option number D Ashwini Vaishnaw. Next देखो, संयुक्त राज्य अमेरिका में सर्वोच्च न्यायालय में पदोन्नत होने वाली पहली अश्वेत महिला यानी ब्लैक वुमन कौन बनी? करेक्ट आंसर था इसका option number C Ketanji Brown Jackson. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखो, विश्व बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक इस राज्य के मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस परियोजना के लिए 7,500 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान करेंगे। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर था इसका option number C Gujarat. Next देखो, प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2021 किसने जीता है? करेक्ट आंसर था इसका option number B Ramdarash Mishra. Next देखो, वैज्ञानिकों ने किस ग्रह के समान एक एक्सोप्लैनेट की खोज की है जो पृथ्वी से 17,000 प्रकाश वर्ष दूर है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर ए बृहस्पति यानी जुपिटर। नेक्स्ट देखो, किसका उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चुना जाने वाला पहला हिंदी भाषा का उपन्यास बन गया है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर था इसका option number C Geetanjali Shree. Next देखो, क्वीन ऑफ फायर नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर था इसका option number C Devika Rangachari. Next देखो, heroes of 1971 the brave hearts of the war that gave birth to Bangladesh नामक पुस्तक का संपादन किसने किया? करेक्ट आंसर था इसका option number D Rajesh Ramachandran.
नेक्स्ट देखो, बिरसा मुंडा जनजातीय नायक नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर था इसका option number D, Alok Chakrawal. Last question देख लो आज के सेशन के लिए। किस राज्य ने कवल उथावी पुलिस सहायता ऐप लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु। बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स की। तो वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे 2 अप्रैल, इस वर्ष के लिए थीम है inclusive quality education for all. अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस 4 अप्रैल, थीम है safe ground safe steps safe home. राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, इस वर्ष के लिए थीम है आवर प्लैनेट आवर हेल्थ। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल, इस वर्ष के लिए थीम है securing a sustainable and peaceful future for all, the contribution of sport. और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much. I see you in my next session.